Shiv Shakti की journey में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आप सभी को मेरा प्रणाम। spritual journey में, ट्विन फ्लेम की journey में बहुत से लोगों को fear फील होता है। कभी कभी सडनली कुछ टाइम तक फील होता है या किसी किसी को हमेशा फील होता है। fear कई तरह का होता है। जब डार्क नाइट ऑफ सोल का पीरियड चलता है उस टाइम सभी को fear फील होता है। जिसके सोल की negativity जितनी होती है उसके हिसाब से negativity फील होता है, fear फील होता है। जब एंग्जाइटी होता है, स्वेटिंग होता है, सडनली हार्ट बीट बढ़ जाता है, ऐसा फील होता है कि सांसें अटक रही है और बहुत ज़्यादा fear लगता है, तो ये negativity सोल की होती है, यानी कि खुद की negativity होती है। बट जो निगेटिव एनर्जी के रीजन से फील होता है उसमें ट्वेंटी फोर आवर्स एक डर बना रहता है। रीजन नहीं पता कि fear क्यों लगता है, बट हमेशा fear लगता है। तो जिन्हें भी ऐसा फील होता है, जिनके साथ भी ये होता है, मैं कुछ रेमेडीज बताऊंगी जिससे कि आप अपने fear को रिलीज कर सकते हैं। पर सबसे पहले ये समझ लीजिए कि जब खुद की negativity होती है, fear लगता है, तो ये ज़्यादा टाइम तक नहीं लगता, कुछ टाइम फील होता है फिर ठीक हो जाता है। जब सोल की negativity सरफेस पे आता है तभी fear फील होता है। बट जब twenty four hours negativity feel हो, fear लगे, तो ये निगेटिव एनर्जी के कारण फील होता है। तो अगर आपकी सोल की negativity के रीजन से fear फील हो, तब आप अपने negativity को रिलीज करें। पहला टेक्निक वाटर अफर्मेशन से। वाटर जो है ये क्लिनजिंग करता है। आप डेली इलेवन टाइम ये अफर्मेशन दें, एक गिलास वाटर लें और अफर्मेशन दें कि मैं ये पानी पीने के बाद बहुत पॉजिटिव फील करती हूँ। ये अफर्मेशन दे के आप ट्वेंटी वन डेज तक डेली पानी को पिए। दूसरा टेक्निक है कि आप वन हंड्रेड इलेवन टाइम, एक सौ ग्यारह बार इलेवन डेज तक ये अफर्मेशन दें, मैं अपने माइंड, बॉडी, सबकॉन्शियस और स्पिरिट की सारी negativity को रिलीज करती हूँ। मैं अपने सारे fear को रिलीज करती हूँ और यूनिवर्स की हायर पॉजिटिव एनर्जी को रिसीव करती हूँ। बस इतना ही अफर्मेशन आप ग्यारह दिनों तक दें, एक सौ ग्यारह बार। ये बहुत ही पावरफुल अफर्मेशन है। ग्यारह दिनों के अंदर ही अंदर आपकी सारी negativity, fear सब कुछ रिलीज हो जाएगा। और आप इस अफर्मेशन को अपने घर के मंदिर में बैठ कर देते हैं तो ये डबल पॉजिटिव रिजल्ट देता है।
आप एकदम हायर एनर्जी में शिफ्ट हो जाएंगे, फाइव डी की एनर्जी में शिफ्ट होंगे। तीसरा, और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है और मैं इसे बचपन से करती हूँ, जब मुझे कुछ भी नहीं पता था। जब भी अचानक से fear लगे तो मैं शिव नाम का जाप करती थी मन में। इसे पाँच से दस मिनट के अंदर ही बेटर फील करती थी और ये आपको भी करना चाहिए। आपको जब भी सडनली fear फील हो तब आप अपने इष्ट का नाम जाप कर सकते हैं मन में, इससे आपको बेटर फील होगा। अगर आपको अपने घर में negativity फील होता है, आसपास negativity फील होता है, twenty four hours fear feel होता है, तो आप अपने घर में कपूर जलाया करें और पूरे घर में घुमाते हुए अपने घर का जो मेन डोर है वहां तक जाएं और एनर्जी को रिलीज करें। हाथों को बाहर की तरफ फेरें, इससे आपके घर की negative energy release होगा। आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। पाठ नहीं कर सकते तो सुने, लाउडली करके सुने। आपके साथ साथ आपके फैमिली मेंबर के कान में भी पड़ना चाहिए, इससे उनकी भी negativity रिलीज होगा। आपके पूजा घर में जो जल होता है उसका स्प्रे करिए अपने पूरे घर में। ये अफर्मेशन दे के कि आपके घर की सारी negativity रिलीज हो। लास्ट और सबसे important all D F and D M के लिए आप अपने पास पॉकेट हनुमान चालीसा रखें। आप कहीं भी जाएं तो साथ ले जाएं, ऑल टाइम अपने साथ रखें। ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है एनर्जी को। बहुत लोग कहते हैं कि हनुमान चालीसा लेके नहीं घूमना चाहिए, तो ऐसा नहीं है, मैं खुद लेके जाती हूँ। एक और चीज़ जो आप अपने डेली इनर वर्क में ऐड करें, इसे तो ज़रूर सुने, महिषासुर मर्दिनी को डेली सुने, डी एफ जरूर सुने। ये आपके फेमिनाइन एनर्जी को इम्प्रूव करेगा और इसे सुनने से कुंडलनी भी जल्दी एक्टिवेट होता है, आपके negativity को रिलीज करता है, आपको प्रोटेक्शन भी मिलता है। अगर आप इनमें से एक दो भी करते हैं या सारे करते हैं तो आप सोच भी नहीं सकते आपको कितना बेनिफिट मिलेगा। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। ओम शांति।